Welcome friends, आपका बहुत बहुत स्वागत है। और आज हम जो रेसिपी बनाने जा रहे हैं वह है एगबिरयानी। बहुत ही टेस्टी और बनाना बहुत ही आसान, कुकर में हम बनाएंगे, खासकर बैचलर्स के लिए। बहुत तामझाम में लोग biryani बनाना बताते हैं, लेकिन देखिए बहुत आसान विधि से हम बना रहे हैं, इसे प्लीज़ ट्राई करेंगे। सबसे पहले हमने एक पतीले में पानी गर्म किया, खौलने के बाद उसमें अंडे डाल दिए और इसे पाँच मिनट तक उबलने देंगे और फिर ढक देंगे। और पाँच मिनट के बाद फिर इसे हम बंद कर देंगे। और फिर देखिए अंडे उबल चुके हैं। इसे ठंडा होने के बाद हमने छील लिया अच्छी तरीके से। और छीलने के बाद फिर हम इसमें थोड़ा कट लगा लेंगे, जिससे कि इसमें तेल मसाला नमक सब कुछ अच्छे तरीके से व्यवस्थित हो सके, इसमें समा सके। तो आइए हमने इसे कट लगा लिया है। और इसके बाद हम चढ़ाएंगे कुकर। गैस को ऑन किया है और इसमें चार चम्मच हमने तेल डाला। प्याज जो कि हमने पहले से काट कर रख लिया था, अच्छे से इसे फ्राई कर लेंगे और फ्राई करके इस प्याज को हम निकाल लेते हैं और प्याज को निकाल कर अलग बर्तन में रख लेते हैं। उसके बाद हमने इसी गर्म तेल में अंडे को फ्राई करना है, जो कि हमने डाल दिया है। इसमें हल्दी और कश्मीरी मिर्च या लाल मिर्च जो भी आपके पास उपलब्ध हो डालकर थोड़ा मिला लें, थोड़ा कलर आ जाएगा इससे। और फिर इसे बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, क्योंकि वो फिर सुपाच्य नहीं हो पाता है, पचने में थोड़ी दिक्कत होती है खाने के बाद, इसलिए हल्का फ्राई करेंगे। कलर आ गया, इसे निकाल लेते हैं। और देखिए इसी तेल में अब हम प्याज और मसालों को फ्राई करेंगे। सबसे पहले हमने डाल दिया है जीरा, और जीरा के बाद हमने तेज पत्ता, फिर थोड़े खड़े मसाले आपके पास जो डालना है गरम मसालों में से, दालचीनी इत्यादि। और फिर हमने डाल दिया है प्याज, और प्याज को इसमें मीडियम लो फ्लेम में थोड़ा दो तीन मिनट तक फ्राई करेंगे। और फिर हम इसे अच्छी तरीके से फ्राई करते हैं। देखिए लगभग तीन मिनट होने को आए हैं, तीन चार मिनट में ये सेवेंटी फाइव परसेंट फ्राई हो जाएगा। और फिर अब हम डालेंगे इसमें कटा हुआ टमाटर। तो हमने ये टमाटर डाल दिया है और टमाटर डालने के बाद थोड़ा सा मिलाकर इसमें हम फिर डालेंगे स्वादानुसार नमक, अदरक लहसुन पेस्ट, हल्दी पाउडर, जीरा और काली मिर्च पाउडर तथा काश्मीरी मिर्च पाउडर। और हमने ये सब मसाले डाल दिए हैं और इसके बाद हम इसे फ्राई करेंगे। थोड़ा सा फ्राई करने के बाद इसे हम दो तीन मिनट तक ढककर पकाएंगे।
तो लीजिए, हमने इसे ढक दिया है और दो तीन मिनट के बाद फिर हम इसे देखते हैं। तो ये लगभग मसाले पक चुके हैं, लेकिन थोड़ा फ्राई होना बाकी है। इसे हम और मिलाते हैं, चलाते रहते हैं मीडियम आंच में ही। और ये जब पक जाएंगे तो फिर इसमें से थोड़ा सा मसाला हम निकाल लेते हैं। देखिए मैं निकाल रहा हूँ, जो कि बाद में गार्निशिंग के काम आएगा, लेयरिंग लगाने के काम में आएगा। तो हमने निकाल लिया है वो मसाला और इसके बाद हम इसमें अब लेयरिंग करते हैं। तो सबसे पहले हमने जो चावल धो कर रखा हुआ था biryani वाला, बीस मिनट पहले धो के रखा था, उसे डाला। उसके बाद थोड़े से मसाले को मैं डालता हूँ, फिर उसके बाद अंडों को मैं डाल देता हूँ और अंडे के बाद फिर मैं इस पर थोड़ा चावल डालूँगा, जो बचा हुआ चावल है हमने इसमें डाल दिया है। और उसके बाद जो हमने प्याज फ्राई किया था वो मैं प्याज डालूँगा और प्याज को अच्छी तरह से ऊपर से सजा लेने के बाद फिर अब हम इसमें डालेंगे biryani मसाला, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। और biryani मसाले में सारे मसाले मिक्स होते हैं, गरम मसाले भी और बहुत तरह के मसाले होते हैं, इसलिए बहुत ज़्यादा तामझाम की ज़रूरत नहीं है। सिर्फ biryani मसाला डालो। और फिर हमने इसमें वन बाई फोर चम्मच हींग भी डाला है। और फिर जो मसाले बचे हुए थे ऊपर से हमने डाल दिया। अब हमने इसमें पानी डाला है और पानी के लिए हम ये ध्यान रखेंगे कि जितना चावल लेंगे उसका लगभग दूना से थोड़ा सा कम पानी डालेंगे। तो हमने एक गिलास चावल लिया था तो लगभग पौने दो गिलास पानी डाल दिया है। अब इसमें हम डालेंगे एक बड़ा चम्मच घी का, जिससे कि ये बहुत अच्छी खुशबू देगा, बहुत अच्छा फ्लेवर और चावल चिपकेंगे भी नहीं। तो फिर उसके बाद हमने cooker का ढक्कन बंद कर दिया और इसे लगभग तीन मिनट हाई फ्लेम में पकने देंगे। इसमें जैसे ही गैस बांधना शुरू करेगा तो फिर हम आँच को धीमा कर देंगे और धीमे आंच पे लगभग हम आठ मिनट पकने देंगे और फिर हम गैस को बंद कर देंगे। लगभग आठ मिनट हो चुके, अब हम गैस को बंद कर देंगे और गैस बंद होने के बाद इसे हम ठंडा होने देंगे। ठंडा होने दिया हमने और ठंडा होने के बाद इसे जब हम देखते हैं तो देखिए कितना अच्छा रंग, कितनी अच्छी खुशबू आ रही है इस biryani से। बहुत ही मज़ेदार biryani बनी है। ऊपर से हमने कोई रंग ऐड नहीं किया है, फिर भी देखिए इतनी सुपर। और फिर हम इसे गार्निश करेंगे। यह खाने के लिए तैयार है। देखिए आपके पास जो भी संसाधन उपलब्ध हो, धनिया पत्ता, नींबू, मिर्च, पुदीने का पत्ता, और तो लीजिए तैयार है एगबिरयानी बहुत ही आसान विधि से। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया तो कृपया इसे लाइक एवं शेयर करें तथा हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करें। हमारे वीडियो को अंत तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।